गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Axis bank ABYB program के बारे में। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसका Exam Pattern कैसा है और लाइव डेमो, काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि लाइव डेमो कैसे दे एग्ज़ाम का, ओके। तो उसके लिए भी आपको इसमें बताने वाला हूँ, एक साइट बताने वाला हूँ जहाँ से कि आप चेक कर सकते हैं आपके फ़ोन में या आपके लैपटॉप में लाइव डेमो मॉक टेस्ट चलता है या नहीं, ओके। आप जान सकते हैं आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो आपका सही से काम करेगा या नहीं टेस्ट के दौरान, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें बताऊंगा, तो पूरा वीडियो को लास्ट तक देखिए। हर एक सब्जेक्ट के बारे में बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या आते हैं और आपको कैसे प्रिपेयर करना है, ओके। पूरा वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो इसलिए पूरा वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सिलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, Axis bank ABYB program का अभी एग्ज़ाम होने वाला है थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ सितंबर 2020 को, ठीक है। तो उसके लिए कैसे प्रिपेयर करना है, उसको कैसे क्रैक करना है, कौन से लेवल का क्वेश्चन आता है और क्या-क्या क्वेश्चन आते हैं, पूरा आपको डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग जानते हैं पैटर्न के बारे में कि कैसा पैटर्न रहता है इस एग्ज़ाम का। तो Axis bank ABYB program 2020 का जो Exam Pattern रहेगा वो आपका चार सेक्शन में रहेगा। एक एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन टेस्ट, जिसमें आपके चार सेक्शन रहेंगे, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स और पर्सनालिटी टेस्ट, ठीक है। ये आपके चार सेक्शन रहेंगे। टोटल आपका 67 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा और हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग टाइम भी आपको दिया जाएगा, चाहे वो 15 मिनट, 16 मिनट या जितना भी हो, ठीक है। कोई उसका फिक्स नहीं है और यहाँ पे क्वेश्चंस का भी कोई फिक्स नहीं है, ठीक है। लेकिन अबोव 10 आपको देखने को मिलेगा हर सेक्शन में, अबोव 10 टू 20 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। टाइम का भी यहाँ पे फिक्स नहीं है, 67 मिनट पिछले साल का था, ओके। तो इस साल भी आपका 67 मिनट एक घंटे के करीब आपका पेपर रहने वाला है, ठीक है। और दूसरी बात, इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, आपको पूरे के पूरे अटेम्प्ट करके आना ही पड़ेगा, ओके। एक भी क्वेश्चन आप छोड़ नहीं सकते और आपको टेंशन लेने की भी ज़रूरत नहीं है अगर गलत भी होता है तो, ओके। इसको क्वालिफाई करना बहुत ही आसान होता है, आराम से इसको क्रैक कर सकते हो। इसका कोई भी मिनिमम कट ऑफ नहीं होता है, ओके। काफ़ी लोग पूछेंगे इसका कट ऑफ कितना जाता है, कोई कट ऑफ नहीं जाता, जितना आपसे बनता है आप पूरा का पूरा बना लोगे। रीजनिंग मैथ में तो आप पूरा का पूरा बना लोगे, इंग्लिश में भी आप पूरा बना लोगे, ओके। बहुत ही ईजी क्वेश्चन आती है इसमें, बहुत ईजी पैटर्न रहता है, आराम से इसको क्रैक कर सकते हैं। अगर आपका कोई दूसरा एग्जाम है जैसे कि I B P S, S B I, इसमें आपका अगर प्री भी क्वालिफाई नहीं होता है ना, इसमें आपका ये क्वालिफाई हो जाएगा, क्योंकि लेवल के क्वेश्चन ही वैसे रहते हैं कि आप आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं इसको, ठीक है। एक दो पाँच क्वेश्चन थोड़े अप लेवल के होते हैं, लेकिन उतने भी नहीं होते। अगर आपका बेसिक क्लियर है तो आराम से आप उन क्वेश्चंस को कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले वन बाय वन सब्जेक्ट के बारे में बात करता हूँ मैं। इंग्लिश के बारे में बात करते हैं। इंग्लिश में कैसे क्वेश्चन आते हैं? इंग्लिश में सबसे पहले तो आपको फिलर्स भर भर के देखने को मिलेंगे, काफ़ी सारे फिलर्स आते हैं। और आपका जो वोकेबलरी के क्वेश्चन है वो आपको पाँच देखने को मिलेंगे, चार से पाँच सिनोनिम एंटोनिम पे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे डेफिनेटली, ओके। इसमें आपको बड़े बड़े पैसेज देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन एक से दो आपको पैसेज जरूर देखने को मिलेंगे, जिससे कि आप पैसेज से पढ़ के ही आंसर दे सकते हैं। सेम टू सेम लाइन आपको उस पैसेज में मिल जाएगी जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो बिल्कुल भी डिफिकल्टी नहीं होती। साथ पैसेज आपका थोड़ा लेंदी हो सकता है, लेकिन अगर आपकी रीडिंग हैबिट है आराम से उसको क्लियर कर सकते हो, पढ़ते साथ आपको समझ में आ जाएगा, एग्जैक्ट लाइन आपको दिख जाएगी आपके पैसेज में, ठीक है, जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है। दो चार ग्रामर के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एरर डिटेक्शन इसमें ज़्यादा नहीं पूछा जाता, ठीक है, तो इसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा ग्रामर पूछ देगा जो कि आपको आसानी से आता होगा। इंग्लिश के लिए आपको कोई भी डिफिकल्टी नहीं होगी। अब बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग में अगर आपने कोई भी क्लर्क लेवल का एग्ज़ाम दिया है, ठीक है, चाहे वो आई बी पी एस हो या चाहे वो एस बी आई हो, क्लर्क लेवल का एग्ज़ाम दिया है, या अभी आर आर बी जो है I B P S R R B या एस एस सी का अगर आपने इंग्लिश दिया है, तो बस उसी लेवल के क्वेश्चन आते हैं, single liner questions, okay. Puzzle आपको देखने को मिलेगा, लेकिन वो भी दो तीन लाइन का ही पजल रहेगा, ज़्यादा उससे बड़ा पजल नहीं आता है इसमें, ओके। मिसलेनियस टॉपिक ज़्यादा आता है, जैसे कि सिलोगिज्म हो गया, इनइक्वलिटीज़ हो गया, okay, blood relation, direction sense, ये ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो कि पूरे के पूरे क्वेश्चन करके आप आ सकते हैं, ओके। ये बहुत ही अच्छा है, इसमें आपको कोई भी डिफिकल्टी नहीं होगी, बस आपको सिंगल एक मॉक देना है कोई भी क्लर्क लेवल एग्जाम का, क्योंकि इसका जो लेवल होता है वो क्लर्क लेवल एग्जाम से भी लो का लेवल होता है, ठीक है, तो इसलिए आप आराम से इसको क्रैक कर सकते हैं। हमारे चैनल पे आपको पूरी वीडियोस मिल जाएगी, कैसे क्वेश्चन आते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन पिछले साल आए थे, पूरा प्लेलिस्ट बना के मैंने रखा है। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा, पूरा का पूरा प्लेलिस्ट देख लीजिएगा। आपका इंटरव्यू और एग्जाम दोनों के दोनों क्रैक हो जाएंगे, ठीक है, उसके बाहर कुछ नहीं आएगा उससे। अब बात करते हैं मैथ्स की, तो मैथ्स में पूरे के पूरे अर्थमेटिक चैप्टर आते हैं, जैसे कि कोई भी चैप्टर का क्वेश्चन हो गया, time and work, time and distance, average, profit, loss, okay, इन सब पे बेस्ड वन लाइनर क्वेश्चन आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेकिन उनका लेवल क्लर्क लेवल से भी कम होगा, बस एक दो तीन क्वेश्चन को छोड़ के उनका लेवल क्लर्क लेवल से भी कम होगा। अगर आपका बेसिक क्लियर है तो ये सारे के सारे क्वेश्चन आप बना लोगे। सिंप्लीफिकेशन के देखने को मिलेंगे एक दो क्वेश्चन, पावर निकालने के question, H C F L C F के भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मतलब पूरे जो अर्थमेटिक चैप्टर है पूरे उसके आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, एक एक सिंगल क्वेश्चन आपको हर एक टॉपिक से मिल जाएगा, ओके। नंबर सीरीज भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। इसके लिए आप कोई भी एक मॉक टेस्ट दे सकते हैं क्लर्क लेवल का, I B P S clerk, R R B clerk, कोई भी क्लर्क का, ठीक है।
तो वो आपका क्लियर हो जाएगा। हमारे चैनल पे प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। ओके, पावर जो हम लोग फाइंड करते हैं, power last unit digit, okay, तो वो भी एक क्वेश्चन आता है, उसके लिए भी आप वीडियो चेक कर सकते हैं, हमारे चैनल पे है, उसको देख के आप सीख सकते हैं। अब बात करते हैं चौथा सेक्शन हमारा पर्सनालिटी टेस्ट। ये आपका सबसे स्कोरिंग टॉपिक होता है। इसके लिए आपको कोई भी प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पर्सनल लेवल के क्वेश्चन इससे पूछा जाएगा। इन क्वेश्चन में सबके ओपिनियन अलग अलग होते हैं, तो आपको उस हिसाब से टिक करना है। ओके, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आराम से इसमें स्कोर कर सकते हैं। और इन क्वेश्चन में सबके आंसर मैक्सिमम सही ही होते हैं। ओके, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको एक क्वेश्चन बताता हूँ। मान के चलिए आप पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत बिजी है और आपके दोस्त ने बोला पार्टी करने जाना है, तो आप उस सिचुएशन में क्या करोगे? तो वहाँ पे आपको ऑप्शन दिए रहेंगे, बस आपको टिक करना है, आगे बढ़ना है। तो इतने आसान क्वेश्चन होते हैं, अगर आपको पढ़ना अच्छे से आता है, समझना अच्छे से आता है, तो डेफिनेटली क्रैक हो जाएगा। ओके, इसके लिए आपको कोई भी प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है। इसके इंटरव्यू के ऊपर मैं अलग से वीडियो लेके आने वाला हूँ, उसके लिए आप वेट करिए, मैं जल्दी ही उसका वीडियो लेके आऊँगा। ओके फ्रेंड्स, तो अब बात करते हैं उस साइट के बारे में कि जो कि लाइव आपको डेमो देना है, कैसे आप लाइव देख सकते हैं कि आपके फ़ोन में चलता है या नहीं, आपके पीसी में चलता है या नहीं। ओके, चलिए उस वेबसाइट पे जाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये वो साइट है, इसमें आपको सारी टेस्ट मिल जाएगी ऑनलाइन डेमो टेस्ट के लिए। ओके, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ से आप रीजनिंग, क्वांट और इंग्लिश के टेस्ट दे सकते हैं, बहुत ही आसान होता है। ओके, सिंपल सा आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है और फिर टेस्ट पे क्लिक कर देना है, स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करना है। ओके, जो भी आप देना चाहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो होगा, इस तरीके का लेवल आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा, इससे कम ही लेवल आपको देखने को मिलेगा। ओके, ये सिर्फ डेमो के लिए है, ऐसा आपका एग्जैक्ट नहीं आएगा, लेकिन लेवल आपका कम ही आएगा इससे। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का कुछ आपका इंटरफेस होता है। ओके, तो, तो पूरा देख लीजिएगा, अच्छे से एनालिसिस कर लीजिएगा। ओके, ये डेमो टेस्ट है, आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में चला के देख लीजिएगा कि ये चलता है या नहीं। ओके, तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका ऑनलाइन टेस्ट चलेगा या नहीं। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको समझ में आया होगा। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.